दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University में प्रकाश। एफसीआई के रिगार्डिंग बहुत सारे कैंडिडेट्स लगातार मैसेज कर रहे थे, लगातार कमेंट कर रहे थे, पूछ रहे थे कि सर एफसीआई से रिलेटेड कोई अपडेट आप बताओ, नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग कोई अपडेट बताओ, रिक्रूटमेंट कब होने वाली है इसके रिगार्डिंग कुछ अपडेट बताओ। तो देखिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर है जो आज की है, आज के डेट की, यानी कि फर्स्ट अगस्त की है। ये लेटर आप यहाँ देख सकते हो। इस लेटर की इमेज मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाली हुई है। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाके देख लेना अगर आप पूरा डिटेल में पढ़ना चाहते हो। ये लेटर एक्चुअली क्या है, ये लेटर एफसीआई के जो यूनियन है, एफसीआई की यूनियन है, भारतीय खाद्य निगम कर्मचारी संघ, इन्होंने एक लेटर लिखा है एफसीआई के चेयरमैन एंड एमडी को। और इसमें उन्होंने बताया है, किसने लिखा है तो एफसीआई यूनियन के जो जनरल सेक्रेटरी है उन्होंने ये लेटर लिखा है और उन्होंने उसमें रिक्वेस्ट की है कि category two, category three and category four post के लिए एफसीआई में जो रिक्रूटमेंट है इस प्रोसेस को फास्ट किया जाए, यानी कि जल्द से जल्द रिक्रूटमेंट की जाए। एंड रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है ये भी बहुत फास्ट होना चाहिए, क्योंकि पिछली जो रिक्रूटमेंट हुई थी 2019 की, उसमें कैटेगरी थ्री के पोस्ट में 4102 वैकेंसीज रिलीज की गई थी, कैटेगरी टू में टोटल 330 वैकेंसीज रिलीज की गई थी। एंड इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में लगभग थ्री इयर्स लग गया था। तो इस बार उनकी डिमांड है कि प्रोसेस जल्दी होना चाहिए, फास्ट होना चाहिए। और अगर बात करें एक्यूट शॉर्टेज, अभी जैसा उन्होंने बताया है कि अभी एफसीआई में बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो चुकी है, क्योंकि आपको पता है पिछले जो नोटिफिकेशन आई थी 2019 में, अभी 2022 हो चुकी है, तो इतने साल में केवल एक ही रिक्रूटमेंट हो पाई है और वो भी इतनी कम वैकेंसी में रिक्रूटमेंट हो पाई है, तो बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो चुकी है ऑलरेडी एफसीआई में, जिसके कारण क्या हो रहा है, एम्प्लॉय के ऊपर बहुत ज़्यादा वर्कलोड हो चुका है, बहुत ज़्यादा वर्क प्रेशर हो चुका है। अब होता क्या है, शॉर्टेज जब होती है ना, तो ऐसा नहीं है कि किसी एक पार्टिकुलर लोकेशन में शॉर्टेज हो जाती है, अलग अलग लोकेशन में शॉर्टेज होती है और कुछ कुछ लोकेशन ऐसे होते हैं जहां पे बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज या फिर सफिशिएंट स्टाफ रहते हैं। तो अब एफसीआई क्या कर रही है कि वैसे लोकेशंस या वैसे स्टेट्स जहां पे स्टाफ की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है, वहां पे जो ऑलरेडी लोकेशंस जहां पे सफिशिएंट स्टाफ है वहां से स्टाफ को निकाल कर ट्रांसफ़र कर दे रही है। एंड कुछ भी उनका नहीं सुना जा रहा है। अगर वो बोल रहे हैं कि सर मुझे ट्रांसफ़र नहीं करो, मे बी कॉम्पेंसेट कॉम्पेंसेट ग्राउंड होता है, यानी कि बच्चे वगैरह की कुछ प्रॉब्लम होती है या फिर फाइनेंशियल कंडीशन, फैमिली, कुछ भी इशू हो सकता है उनका, तो कुछ भी वो रीज़न दे रहे हैं उसे कंसिडर नहीं किया जा रहा है, उन्हें ट्रांसफ़र कर दिया जा रहा है, जो कि एक तरह से मेंटल हैरेसमेंट होता है बहुत सारे एम्प्लॉयज़ के साथ, बहुत सारे स्टाफ के साथ। तो इस चीज़ को इस लेटर में बताया गया है। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो हमारी बात माना हमारे लिए मतलब इंपॉर्टेंट है, वो है उन्होंने शॉर्टेज कितनी एम्प्लॉयज़ की है ये क्लियरली बताई है। कितने एम्प्लॉयज़ को शॉर्टेज है मैं आपको बताता हूँ। कैटेगरी टू में टोटल 1520 स्टाफ की रिक्वायरमेंट है अभी। कैटेगरी थ्री में टोटल 12,000 स्टाफ की रिक्वायरमेंट है और कैटेगरी फोर की बात करें तो इसमें टोटल 5224 स्टाफ की रिक्वायरमेंट है। यानी कि ओवरऑल अभी एफसीआई के टाइम, एफसीआई में अभी टोटल 18,744 स्टाफ की रिक्वायरमेंट है। तो यहां से आप समझ सकते हो कि अभी जो रिक्रूटमेंट आने वाली है, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा यूनियन भी अब इसके ऊपर प्रेशराइज कर रही है, यूनियन भी लगातार लेटर लिख रही है कि लगा कि जल्द से जल्द रिक्रूटमेंट होना चाहिए, जल्द से जल्द वैकेंसीज को फिल करनी चाहिए। तो ये वैकेंसीज बहुत जल्द फिल की जाएगी इस साल, यानी कि 2022 में डेफिनेटली एफसीआई की नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगी और अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिले, मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ऑलरेडी 18,400 18,744 स्टाफ की शॉर्टेज है। तो अगर इतनी ज़्यादा शॉर्टेज रहती है तो यूनियन एंड FCI FCI भी बहुत बड़ा, क्योंकि यूनियन लगातार एफसीआई के ऊपर प्रेशर कर रही है, तो एफसीआई एक बहुत बड़ा डिसीजन लेगी, बहुत जल्द एफसीआई डिसीजन लेगी और जल्द से जल्द रिक्रूटमेंट स्टार्ट कराएगी, जल्द से जल्द इन वैकेंसीज को फिल किया जाएगा। तो आपको क्या करना है अभी, अगर आप एग्जाम्स की, अगर आप किसी और दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उन एग्जाम्स में लगे रहो, उनकी प्रिपरेशन करते रहो। लेकिन अगर आप अभी किसी एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं कर रहे थे, अगर आप कहीं जॉब कर रहे हो और आपकी इंटरेस्ट है कि आपको एफसीआई में ज्वाइन करना है, तो तैयारी स्टार्ट कर दो, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। क्या सिलेबस रहती है, कैसे करना है, तो 2019 का जो पेपर आया वो आप देख लेना। 2019 में जो एग्जाम का जो प्रोसेस था, सिलेक्शन का जो प्रोसेस था, एग्जैक्टली वही पैटर्न रहने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है। तो तैयारी बहुत अच्छे से करना और आप कमेंट करके बताना कि आप अभी कहीं जॉब कर रहे हो या फिर आप प्रिपरेशन कर रहे हो और आप क्या एफसीआई में जॉब के लिए इंटरेस्टेड हो, एफसीआई में अगर नोटिफिकेशन निकलती है तो क्या आप अप्लाई करोगे या नहीं। और इससे रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी रहती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you.